shivpuri जिला अस्पताल में बर्थ सर्टिफिकेट के नाम पर रिश्वत लेने का वीडियो सोशल मीडिया पर हुआ वायरल। shivpuri जिला अस्पताल में एक महिला स्वास्थ्यकर्मी का जन्म प्रमाण पत्र बनाने के एवज में रिश्वत लेते हुए एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ है। इसमें महिला कर्मी व्यक्ति से सौ रुपये लेते हुए दिखाई दे रही है। जब इसकी शिकायत की गई तो एक और व्यक्ति भी सामने आया और उसने चार सौ रुपये रिश्वत देने की बात कही। सिविल सर्जन ने मामले को संज्ञान में लेकर तीन सदस्यीय जांच दल गठित कर कार्यवाही करने की बात कही है। अमरपुर टपरियान कोलारस के रहने वाले संतान सिंह कुशवाहा ने शिकायत दर्ज कराई है कि उसने बेटी काव्या कुशवाहा के जन्म प्रमाण पत्र को डिजिटल बनवाने के लिए जिला अस्पताल में आवेदन किया था। इस पर वह पदस्थ संगणक ने कहा कि सौ रुपये दे दो तो एक दिन में प्रमाण पत्र दे दूंगी, नहीं तो पच्चीस दिन लगेंगे। इस पर संतान सिंह ने सौ रुपये दे दिए और इसका वीडियो भी बना लिया। महिलाकर्मी का नाम दीपशिखा तिवारी बताया गया है। इस शिकायत के साथ अधिकारियों को सौंपा गया है। वायरल वीडियो में संतान सिंह महिलाकर्मी को पर्स से निकालकर सौ रुपए दे रहा है। इसके बाद महिलाकर्मी कहती है कि कल आ जाना एक बजे के बाद। देखिए वायरल वीडियो।
हाँ मैडम।
छुपा के छुपा के कल ले जाना है। एक के बाद आ जाना है।
एक के बाद।
एक के बाद प्रमाण पत्र ले आना और एक
ठीक है। ठीक है। और ये प्रमाण पत्र कहाँ है? वही दिया था। कोई यहीं से दिया था वही।
हाँ बोल।
ठीक है जी thank you.